सुबह सुबह चाय बनता है ना तो दिल एकदम खुश हो जाता है। साइड में मैंने दूध गर्म करने के लिए भी रखा है। और आज ना देखो धूप निकल गया है और मैं इस साइड से ना झाड़ू लगाऊंगी और उस साइड से मेरे पति चाय बनाएंगे, बना रहे हैं, क्योंकि उनके हाथ का चाय तो जब तक मैं ना पीऊँ ना तो फिर दिन शुरू ही नहीं होता है। और उन्हें भी पसंद है चाय बनाना, मेरे हाथ का उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है, पता नहीं क्यों, शायद मैं ख़राब बनाती हूँ। <laughs> तो यहाँ पे मैंने मशीन भी चला दिया है क्योंकि ना कुछ दिन के बाद होने वाला है बारिश, तो इसलिए मैंने ना जल्दी जल्दी करके कपड़े कुछ धोए थे, मतलब धोना है। और इस बीच अगर बारिश हो गया ना तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, फिर वो गंदे कपड़े रह जाएंगे मेरे पास, तो इसलिए फिर मैं रोज़ थोड़ा थोड़ा करके धो देती हूँ। और ये मेरा लास्ट था तो लास्ट तक मैंने धो दिया है। और अभी मैं ना निक, आ, निकाल रही हूँ हम दोनों के लिए चाय। सीवा भी सोया है, सीवा था मेरे घर में तो वो उसके लिए भी मेरे को लिए मतलब उसके लिए भी मुझे बनाना है, बाद में बना दूँगी उसको क्योंकि वो उठता है ग्यारह बारह बजे। तो इधर मेरा दूध जो है ना वो खौल गया है, अभी उसको बंद कर दूँगी और मैं भी बैठ जाऊँगी चाय पीने के लिए। और अभी आ गई हूँ मैं मंदिर, और मंदिर में कुछ बर्तन होता है वो सब मैंने निकाला, साफ़ किया और इनको धोना भी है तो अभी नहीं धोऊंगी, थोड़ी देर के बाद ही धो दूँगी। तो चलो अभी। और इधर देखो माधव भी उठ गया है, उसकी मॉर्निंग हो गई है। तो जब माधव उठता है ना अपनी पूरी नींद लेके तो बहुत खुश हो जाता है, लेकिन पता नहीं दो तीन दिन से तो ये खुश है ही नहीं, मतलब इसको ऐसा लगता है कि हमने उठाया क्यों। और अभी हम लोग ना चाय एंड समोसा खा रहे हैं क्योंकि कुछ है नहीं और रोटी मुझे बनाने का मन नहीं कर रहा है। और यहाँ पे देखो इस ये आ गया है महाशय जी, मैंने इसको कपड़े वपड़े पहना दिया है और अभी ये फिट एंड फाइनल होके चला आया है। तो मैं देख मैंने इसको सुबह डायपर नहीं पहनाया, तो मैं देख रही थी कि इसने टॉयलेट तो नहीं किया है। इसको टॉयलेट करने के लिए बोलूँ ना तो ये टॉयलेट कर देता है, लेकिन फिर कभी कभार ना भूल जाती हूँ मैं, और ये अपना टाइम टू टाइम कर लेता है टॉयलेट पैंट में ही। इसके दिमाग में इतना सारा गेम चलता है ना कि क्या ही बोलूँ, बहुत सारा गेम चलता है। और ये अकेले अकेले खेलता है घर में, और कभी कभार बच्चे भी आते हैं खेलने के लिए, मैं कभी कभार पीछे भी भेजती हूँ खेलने के लिए। तो मैं ज़्यादातर मैं मतलब अकेले नहीं छोड़ती इसको, क्योंकि अभी ना माधव छोटा है और छोटा ऐसे क्या होता है ना कि वो समझ नहीं पाता है, कभी कभार बच्चों के साथ लड़ाई भी हो जाती है थोड़ी बहुत। फिर मैं सोचती हूँ कि लोग ज़्यादा लड़ाई ना कर दे, तो इसलिए फिर मैं कभी अकेला नहीं छोड़ती। ये भी सोचती हूँ, ऊपर से ये भी सोचती हूँ कि यार क्या से क्या करेंगे पता नहीं, छोटे छोटे बच्चे हैं। तो इसलिए मैं आ, मैं ज़्यादातर ना अकेले बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहती। ऊपर से इन लोगों को कुछ बोलना भी नहीं आता है, तो इसलिए मैं साथ ही रहती हूँ, या तो इसके पापा को बोल देती हूँ साथ रहने के लिए, या तो फिर मैं रह जाती हूँ। तो यहाँ पे देखो अभी बैठ बैठ के वो अकेले खेल रहा है और मैं इधर का थोड़ा बहुत काम कर ले रही हूँ। तो इधर मतलब कुछ कपड़े हैं जो धोए थे मैंने, I mean डाले थे मशीन में, तो वो सब मुझे धोने हैं। और इधर देखो माधव बहुत परेशान करता है। अब इसके पैरों में सॉक्स नहीं है, सॉक्स खोल दिया है इसने। और देखो शैतानी देखो, इधर इसके पापा पापा को सॉक्स पहनाना है और ये लड़का गाड़ी लेके आ रहा है और ये रो भी रहा है, इसको गाड़ी चाहिए। जब भी हम इसको कपड़े पहनाते हैं ना, ये तब भी रोता है, तभी रोता है हमेशा, बहुत ही गुस्सा आता है क्योंकि हम जब भी कपड़े पहनाएंगे तभी इसका नखरा शुरू हो जाता है। और <clears throat> पहले पता है मैं बोलती थी मुझे नखरे वाले बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, और मेरा ही बच्चा काफ़ी नखरा वाला हो गया है, मतलब ये बहुत ज़िद्दी हो गया है, बात नहीं सुनता है बिल्कुल भी। और सबसे ज़्यादा ना इसके पापा की वजह से हो गया है, क्योंकि इसके पापा इसको बहुत प्यार करते हैं और इसके पापा को ये कुछ भी बोलता है तो इसके पापा वो कर ही देते हैं। तो मैं मना करती हूँ कि तुम्हारे चक्कर में ये लाडला होते हुए जा रहा है। और सबसे ज़्यादा ना ये अपने पापा के पास ही रहता है क्योंकि इसके पापा उसको बहुत प्यार करते हैं, डांटते बहुत कम है ना, तभी। तभी के लिए बाय बाय।